नमस्कार और आप देखे हैं पनपल भीवानी में कॉंग्रेश का विरौध परदेश है राहूल गांदी वेस्वोनिया गांदी को सुरक्षा देने की माँग पलपल भिवानी सामन शर्मा की विशेश रिपोट परदेश में बीजेपी सरकार की कारिये शेली पर एनर्सी वेक केंदर सरकार द्वारा राहूल गांदी वेस्ट सोनिया गांदी यानि गांदी परिवार की सुरक्षा वापस लेने की विरौध में आज परदेश कॉंग्रे सट्वेंट पर कांग्रेस इकत्र हुए और सरकार के खिलाकना रवाजी कि वहीं पुरवेदायक तुम्वर शिंख ने कहा कि गांधी परिवार की सेक्योटियूर्य वापस ले लिगई है। इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि पूरा कॉंग्रेस परिवार गांधी परिवार की सिक्योर्टी है उन्हें का कि परदेश और देश में महगाई बढ़ रही है लेकिन इनको केवल ऐसे दिखावे करने आते हैं उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा वहीं बेरोजगारी चरम सीमा पर है बेरोजगार धके खाते फिर रहे ह किसानों का धान नहीं बिकर है मन्डियों में किसान धान को लेकर के जाते हैं तो वहां लूट हो थी है इन मोगहों को लेकर के कंग्रेस पार्टी भर में पर्देश भर में परदर्शन कर रही है। कांग्रेशी कर्येकरताओं ने कहा कि हमने हमेशा गरीब और किसान के हित में नीदिया बनाई। लेकिन मुझूदा भाजपा सरकार सा तमयनेक बाद नसे मिक्चूर होकर के उल्टे सीधे फैसले ले रही है। उन्होन केंदर सरकार में तुरंन गांधी परिवार को सीक्योर्टी बाहल करने की मांग की है। या नहीं ये केवल एक पुलिस विभाग और NIA द्वारा तैन नहीं किया जाता बल्कि पूरा सिक्योरिटी सिस्टम इसमें इंबॉल्फ होता है अलग अलग सुरक्षा अजेंसिया मिलकर ये तैय करती है कि किसको सिक्योरिटी देनी है और किसे सिक्योरिटी वापस लेनी है हाले में सुरक्षा विभाग की एक बैठक हुई थी जिसमें कुछ एहम नेरने लिये गए और इसके बाद ही राहूल गांदी वे सोनिया गांदी की सिक्योरिटी वापस ले लिगए हलांकि उनको जेट क्योरिटी दी गई है राहूल गांदी और सोनिया गांदी को जो सिक्योरिटी दी गई थी वो उच्च कोठी की थी किसी भी वी आईपी की सुरक्षा का जिम्या प्रतम स्रेणी के इस दस्ते के पास होता है जो प्रधान मंत्री के लिए लगातार काम करता है और इसी सुरक्षा अजेंसी ने राहूल गांदी वैस सोनिया गांदी को भी सुरक्षा दे हुई थी अब देखें पलपल की विसे सि जहां तक चला है इसले शक्तर सान के अंतर इतली पेरोज़कार ही नहीं हुए जितनी की इसे कम्रश सरकार के अंतर है जहां तक आर्थिक मंदी के सवाल है आप देख सकते हो कि भी जो इंडस्ट्रीज है चाहे मोटरों के कि लिए जूसरी लगाओ और एक अंदर इतना मंदा है उनका सामान तक नहीं हुए नोकरियों में से निकाला जा रहा है इस इस सरकार की बेशानी है जहां तक बैंक की बात सब्सक्राइब करीब चाहरा जार करोड रूपया इस के अंदर सरकार पर देना पड़ा है और उसके बाव जूदी आर्थिक बजी से इस सब्सक्रार उबर नहीं पार ही जहां तक बेरोजगारी की बात आप देख सकते हो कि इस सर्चार के अंदर इतनी नोकरियों से में करीब के जए है और ने के अंदर की 46 स्राव के अंदर और जहां तक है आप देखते हो रिजर पर देंक को की prisम हारत है करोड़ रूपय की का जो पंद आप से बचकोत करीबstar , चैन्य करीब je छो बाए गान की बात है थायए बाज लेहां की बादल चाहिए कि आकलो आप सकते हैं जो किसान को करें चीज की ओपर टेक्स लगया गया कि आ कि जो के ट्रैक्टर लेते हैं सब्रॉज पार्ट्सद हैं उनके उपर करीव वैरा परशन् टेक्स ए खाद के उपर 5% है, दवाईयों के उपर करीब 18% ही सरकार के अंदर लगा है, और उसके बाओ जमिदार को बजार के अंदर अपने चीज अड़तियों के मर्जी के उपर बेचनी पड़ रही है। परदेश के अंदर जो गयापन दे रहे हैं, जो अर्यानकी समझ्छा है, जिस तरह से जो पशू है, आवारा पशू इसकी बड़ी समझ्छा है, और इसी तरह से अनाज की खरीद सरकार करने दी, पानूंक आइदा का पूरा हाल है, और बरस्चाचार का पूरा हाल है। आज पूरे देश के अंदर का पूरे देश के अंदर कांग्रेस, बीजेप की केंद्र में सक्ता होते होते हैं, जिस प्रकार से युवा विरोधी और किसान विरोधी होने का इनोंने परिचे दिया है। आज हम राष्ट्रपती जी से जापन के मात्यम से निवेदन करते हैं, जिस प्रकार से भार्थी जन्ता पाइटी खली एक जुमला पाइटी बन चुकी है। आर्थी जालाद देश के बिल्कुल बेंटी लेटर पर आचुके हैं। किस प्रकार से भार्थी जन्ता पाइटी के सरकार के लोग देश और परदेशों को बरगलानेया काम करते हैं। आज हमारी मांग है। हमें ग्यापन डीजी साथ को सोब करके एक मांग रना चाते हैं। जो इस प्रकार से दुरुवेवार परदेश के साथ कर रहे हैं। इस दुरुवेवार को करना कितम करें। और जो इस प्रकार से ये कॉंग्रेस गांधी फैम्ली के साथ इस प्रकार से ये इस प्रकार से दुरुवार के साथ को निशार करें। और यह बातिक्टा पार्टी के तो गुरह मंतिक हमारे साथ को वन्धि पार्टी-कॉटी एधाय को पनिवार के साथ बडी दूर्वाना के साथ दूर्वेवार को नहीं हुए बुर्दाबट करेंटिन तने जाल, हैंपाई की यिसका मतने अरा! हुआम डने सुर्की! को रने सुर्की! च सke्टी!